ABp news की जाबाज टीम मौजूद है वॉर जोन में। दिखाते हैं आपको हमारे डिफेंस एडिटर आशीष सिंह की वॉर जोन से एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
इसराइल पर हमास अटैक कवरेज को लेकर मुझे मुंबई के 26/11 हमले की भी याद आ गई, क्योंकि मैंने भी 2008 में वो उस हमले को कवर किया था और इस तरह के निशान जो हैं वो साफ दर्शाते हैं कि ये 26/11 से भी बड़ा हमला है और जाहिर सी बात है कि इसमें कई गुना ज़्यादा लोगों की जान गई है। एक और चीज़ जो मैंने नोटिस की वो ये कि इसराइल में इस पूरे एरिया को जहाँ पर अभी हम हैं, इसराइल के गाज़ा के सबसे नज़दीकी इलाकों में से एक स्तेदरोत, और यहाँ पर हमें दिख रहा है कि कदम कदम पर गोलियाँ पड़ी हुई हैं और यही चीज़ मैं ऑब्ज़र्व की और मैंने आपको सोचा कि इस रिपोर्ट के ज़रिए दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, इस तरह से यहाँ पर कदम कदम पर गोलियाँ पड़ी हुई है या फिर जो गोलियों के खोखे हैं वो पड़े हुए हैं और कई तो यहाँ पर इनफैक्ट देखिए कि पूरी की पूरी गोली भी पड़ी हुई है। और इस तरह से जब मैं और मेरे कैमरामैन मान कुछ कदम ही चलते हैं तो इस इज़राइल के स्तेदरोत इलाके में ये गोलियां आपको दर्शाती हैं कि कितनी ज़्यादा यहाँ पर घमासान लड़ाई हुई। और जाहिर सी बात है कि अगर कुछ कदम चल के आपको इतनी सारी गोलियों के खोखे मिल जाएं या फिर कुछ तो जैसे कि ये देखिए एक फिर पूरी साबुत ये बंदूक की गोली, और ये दर्शाती है कि किस तरह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंटेंस फाइट हुई है। ये मैं आपको इसलिए भी दिखा रहा हूँ ताकि आप इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि कितनी ज़्यादा यहाँ पर इंटेंस गन बैटल जिसे कहते हैं वो हुई है। और साथ ही साथ आपको ये भी मैं दिखाऊँ, देखिए मेरे हाथ में गोलियाँ पूरी तरह से समा नहीं रही हैं। इसराइल के जो फ्रंट लाइन इलाकों में से एक है जहाँ पर हम मौजूद हैं। आ, मुश्किल से हम कुछ मीटर चले हैं और इतनी गोलियां हमारे पास हाथ में या गोलियों की खोखे हमारे पास हाथ में जमा हो गए हैं कि हाथ मेरा पूरा आ, भर गया है गोलियों के खोखे से। जो इजरायली आर्म फोर्सेस हमें बता रही हैं कि इस पूरे इलाके में, जिसे स्पेशल मिलिट्री जोन अब डिक्लेयर कर दिया गया है, चाहे आप स्तेरोत का बोलिए, इलाका बोलिए, एश्केलोन का, एसदौद का, इन सभी इलाकों में जो गाज़ा पट्टी से लगे हुए इलाके हैं, यहाँ पर अभी भी इजरायली फोर्सेस को लगता है कि कई हमास के हमास के जो आतंकी है वो कई इस तरह की इमारतों में छुपे हुए हैं और इसीलिए वो इस तरह की घटना को, इस तरह की गन बैटल को फिर एक बार अंजाम दे सकते हैं। तो ये गोलियां न केवल इस बात का प्रतीक है कि कितनी इंटेंस गन बैटल हुई है इजरायली फोर्सेस और हमास के आतंकियों के बीच में, बल्कि इस बात की तरफ भी संकेत देता है कि अगर कुछ और हमास के आतंकी अब भी यहाँ पर इस गाज़ा पट्टी के आसपास वाले इसराइल के कुछ शहरों में हैं तो इस तरह के गन बैटल और इस तरह की लड़ाई और भी आने वाले कुछ दिनों में हो सकती है। कैमरामैन मान के साथ मैं आशीष सिंह, इसराइल के सदरोत शहर से ABP news के लिए।
ABP news आपको रखे आगे।